राजस्थान में पेपर लीक कांड पर अब प्रवर्तन निदेशालय सख्ती का रुख अपना रहा है। तीन करोड़ ग्यारह लाख रुपए की संपत्ति उन आरोपियों की अटैच की गई है जो पेपर लीक कांड में विभिन्न चरणों में शामिल थे। आप देख रहे हैं राजस्थान चौक और मैं हूं अंकित तिवारी। पेपर लीक मामले में ED अब अपना रवैया बदल रहा है, जांच को आगे बढ़ा रहा है, संपत्तियां अटैच कर रहा है। RPSC मेंबर बाबूलाल कटारा, सुरेश ढाका, विश्नोई, अनिल मीना सहित तमाम जो आरोपी हैं उनकी संपत्तियों को अटैच करने की ओर कदम बढ़ाए जा रहे हैं। कुल तीन करोड़ ग्यारह लाख रुपए की संपत्ति जो चल अचल है उसे अटैच किया गया है। साथ ही इन्वेस्टिगेशन जारी है। ED की जांच में सामने आया कि 150 अभ्यर्थियों को उदयपुर में और करीब 30 आवेदकों को जयपुर में पेपर पहुंचाया गया है। पेपर की कीमत 8 से 10 लाख रुपए पर कैंडिडेट आंकी गई थी। ये दावा ED ने अपने ऑफिशियल स्टेटमेंट में किया है। प्रवर्तन निदेशालय की राजस्थान इकाई इस पर काम कर रही है। ED के हाथ लगे सबूतों में उन तारीखों के साथ पेपर लीक का भी जिक्र है जिसमें अभ्यर्थियों के साथ अन्याय हुआ था। जनरल नॉलेज का पेपर जब लीक हुआ तो किन-किन लोगों तक पहुंचा उनकी पूरी डिटेल ED ने अपने स्टेटमेंट रिकॉर्ड में रखी है। ED की ओर से जांच में कहा गया है कि कई ऐसे लोग शामिल हैं जिनका अभी नाम सामने आना बाकी है। वहीं इस पूरे मसले में RPSC मेंबर बाबूलाल कटारा के हाथ से पेपर निकला और उनके पेपर निकलने के बाद पेपर लीक गिरोह के हत्थे चढ़ा। साथ ही कई ऐसे लोग भी शामिल थे जो केवल धन के लालच में पेपर लीक कर बेरोजगारों के साथ अन्याय कर रहे थे। ED अब इस पूरे मसले पर अपना रुख कड़ा कर रही है। रुख कड़ा करने के साथ ही ED उन लोगों की गिरेबान तक पहुंचने की कोशिश में है जो सीधे तौर पर इसमें शामिल थे। अभी ED की जांच से कई सफेदपोश ऐसे दूर हैं जिन पर ED को सबूतों के आधार पर शक तो है, लेकिन वहां तक पहुंचने में थोड़ा ब्रेक लगा हुआ है। ED की जांच कहती है कि आने वाले दिनों में ऐसे लोगों पर भी अंकुश होगा। राजस्थान में चुनावी वर्ष भी है, ऐसे में अगर कुछ सफेद पोस्ट नेताओं पर कार्रवाई हुई तो सीधे तौर पर कहा जा सकता है कि यह राजनीति से प्रेरित होगा। लेकिन पेपर लीक कांड के मुख्य आरोपियों तक पहुंचना भी जरूरी है। पेपर लीक कांड में स्टेट एजेंसी से जुड़े तमाम दस्तावेज, सबूतों और गवाहों को ED अपने ऑन रिकॉर्ड ले चुकी है। अब कोशिश यही है कि इस जांच में जो नए तथ्य सामने आए उन तक कार्रवाई की जाए। तीन करोड़ ग्यारह लाख की संपत्ति अटैच करने के साथ ED ने बता दिया है कि रुख और कड़ा होगा।
आप देख रहे थे राजस्थान चौक। राजस्थान चौक के तमाम सोशल मीडिया हैंडल्स को आप फॉलो कीजिए और अपने सुझाव देते रहिएगा।